बिहार बीजेपी के नेता सुसील कुमार मोदी के आरोपों और आईटी विवाग के च्छापों के बाद मुश्किल में घिरे लालुक परिवार के मुश्किले कम होती नहीं दिख रही है मीशा भारती तेजस्वी यादब के बाद अब ताजा मुसीबत आई है बिहार सरकार में स्वास्त मंतरी और लालु के बड़े बेटे तेजपताप यादब पर भारत पेट्रोलियम कार्पोरेशन लिम्टेड बीपी सी यल ने बिहार के स्वास्त मंतरी तेजपताप यादब को कारण बताओ नोटिस जारी किया है RJD परमुख लालू परसाद यादब के बड़े बेटे तेज को यह नोटिस एक पेट्रॉल पंप के अवायद लाइसेंस की सिलसिले में जारी किया गया है BPCL ने तेज परताब से 15 दिन में जबाब मांगा है कि उन्होंने पंप के लिए लाइसेंस किस तरह हासिल किया अगर तेज परताब उचित जबाब नहीं दे पाते हैं तो उनका लाइसेंस रद करके उनके उपर कानूनी कारवाई की जा सकती है तेजपताप पर आरोप है कि उन्होंने बटना की व्यस्त अनिसाबाद बाइपास रोड पर इस पेटरॉल पंप का लाइसेंस गलत जानकारी के आधार पर हासिल किया है माना जा रहा है कि तेजपताप प्यादब को मिला नोटिस बिहार बीजेपी के नेटा सुसील कुमार मोदी के आरोपों की वज़ा से विजवाया गया है सुसील कुमार मोदी ने आरोप लगाया था कि यूपिये के दूसरे कारिकाल में धुखा धड़ी के माध्यम से तेजपताप प्यादब को इस पेटरॉल पंप का लाइसेंस जारी किया गया था यही नहीं BPCL को इस सिलसिले में कई शिकायते भी मिली कि जिस जमीन के कागजाद दिखा कर तेजपताप यादब ने या डिलर्शीप हासिल की है उस जमीन की लिज उन्हें दी ही नहीं गई है इस से पहले केंद सरकार के परियावरण वन एबं जलवायू परिवर्तन वन तराला ने दानापूर के सुगना मोट पर तेजप्पी परसाद यादब की जमीन पर बन रहे डिलाइट मॉल के निर्मान पर ततकाल प्रभाब से रोक लगाने का आदेश दिया था मॉल की जमीन से बिना अनुमती के मिट्टी खुदाई करने और बिना इजाजत के निर्मान कार करने की वज़ा से यह रोक लगाई गई साथी साथ मॉल क बनाने से पहले परियावरण मंजूरी नहीं ली गई कुल मिलाकर लालू परिवार चौतरफा मुस्किल में घिरता दिख रहा है ऐसे में सुसील कुमार मोदी ने भी अपने हमले तेज कर दिये हैं उन्होंने कहा कि लालू एंड फैमली को जेल जानाता है साथी साथ उन्होंने मुख्यमंत्री नितीश कुमार को भी आड़े हातों लेते हुए कहा कि मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बने रहने के लिए नितीश कुमार चुपपी साधे हुए हैं ब्यूरो रिपोर्ट रैड नेटवर्क झाल